Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं टेंथ क्लास की polity का चैप्टर नंबर वन लोकतंत्र। देखिए ये चैप्टर जो है वो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, तो आपके लिए तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कि गलती से भी आपको इसको नहीं छोड़ना है, क्योंकि आप यदि छोड़ देते हैं तो आपके दो से तीन मार्क्स जो हैं वो आपके कट सकते हैं। तो कॉम्पिटिशन के बच्चे के लिए तो हर एक मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। इस चैप्टर में कुछ नए शब्द भी आपको मिलेंगे, तो आपको पहले समझना है और उसके बाद इनको याद करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, लोकतंत्र के अन्य नाम क्या हैं? लोकतंत्र को हम और अन्य किन नामों से जानते हैं? तो इसका आंसर है जनतंत्र और प्रजातंत्र। डेमोक्रेसी जो है, जिसे हिंदी में लोकतंत्र कहते हैं, तो इसे हम जनतंत्र भी कहते हैं और प्रजातंत्र भी कहते हैं, यानी कि जहां जनता का शासन हो। क्वेश्चन नंबर टू, अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है? अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी जिसका अर्थ लोकतंत्र होता है, यह किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है? तो यह ग्रीक भाषा के शब्दों से मिलकर बना है, डेमोस और क्रेटिया, जिसमें डेमोस का अर्थ है भीड़ और क्रेटिया का अर्थ है शक्ति, यानी कि जनता की शक्ति। तो लोकतंत्र का अर्थ क्या है? जनता की शक्ति। क्वेश्चन थ्री, लोकतंत्र के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं? तो लोकतंत्र के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं? राजनीतिक लोकतंत्र, सामाजिक लोकतंत्र, आर्थिक लोकतंत्र और नैतिक लोकतंत्र। इनको वन बाय वन हम पढ़ेंगे आगे चल के। क्वेश्चन नंबर फोर, राजनीतिक लोकतंत्र के अंग के रूप में लोकतंत्र के कितने भेद हैं? तो फर्स्ट है राजनीतिक लोकतंत्र, तो यह कितने पार्ट हैं इसके? इसके दो पार्ट हैं, प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र। तो यदि हमें इनका अर्थ समझ में आ जाएगा तो हमें पता लग जाएगा कि भारत जो है वो इनमें से कौन से रूप का उदाहरण है। राजनीतिक लोकतंत्र के कितने रूप हैं? दो, प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र। तो जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है कि भारत जो है वो है प्रतिनिधि लोकतंत्र के अंतर्गत आता है, तो यानी अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? भारत। और प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र, इसका उदाहरण कौन सा होगा? तो उसका उदाहरण कौन सा होगा? उसका होगा स्विट्जरलैंड। तो कैसे होगा वो हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? तो यहाँ विचारवादियों के नाम जो हैं वो आपको याद रखने हैं। आर्थिक लोकतंत्र का विचार दिया मार्क्सवादी तथा समाजवादियों ने। आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? मार्क्सवादी और समाजवादियों ने।
क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन सिक्स, प्रतिनिधि लोकतंत्र के दो रूप कौन से हैं? प्रतिनिधि लोकतंत्र के दो रूप कौन से हैं? देखिए, संसदीय लोकतंत्र जो कि भारत में है और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र यानी अमेरिका में है। हमने इतनी क्लासेस में ये समझ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं कि भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, क्योंकि यहाँ पर कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका तीन अंग हैं, जिसमें जो विधायिका है वो कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी भी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक अंग में ही सारी शक्ति निहित नहीं है, बल्कि तीनों ही एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। जबकि अमेरिका में हम देखते हैं अध्यक्षात्मक लोकतंत्र, वहाँ जो राष्ट्रपति है उसी के हाथ में सब कुछ निहित होता है, तो वहाँ जो अध्यक्ष है वो कौन है? राष्ट्रपति। जबकि भारत में हम देखते हैं कि नाम मात्र का अलग होता है अध्यक्ष और कार्यपालिका का अलग होता है, ठीक है। तो इसीलिए संसदीय लोकतंत्र कहाँ है? भारत में, और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र कहाँ है? अमेरिका में। क्वेश्चन नंबर सेवन, परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले प्रमुख विद्वान कौन-कौन से थे? परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले प्रमुख विद्वान कौन से थे? इसका आंसर है Hobbes, John Locke, Rousseau, Bentham, J S Mill, Montesquieu, Abraham Lincoln, Jefferson, Herbert Spencer. तो एग्जाम में देखिए यहाँ ऐसे पूछ लिया जाएगा कि अब्राहम लिंकन जो है वो किस लोकतंत्र की बात करते हैं, तो यहाँ किस लोकतंत्र की बात करते हैं? परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र की बात कौन करते हैं? अब्राहम लिंकन। तो इसी तरीके से आपको इन सभी के नाम याद रखने हैं। परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले हैं Hobbes, John Locke, Rousseau, Bentham, J S Mill, Montesquieu, Abraham Lincoln, Jefferson और हर्बर्ट स्पेंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत के विकास में किसने योगदान दिया? तो लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत किसने दिया? देखिए, A J Laski, Ernest Barker, Miss Follett, Digby, Robert Dahl, ये सभी लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत की विचारधारा रखते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, रॉबर्ट डहल ने बहुलवादी लोकतंत्र को क्या कहा है? रॉबर्ट डहल ने जो बहुलवादी लोकतंत्र है इसको क्या कहा है? तो इसको उन्होंने कहा है बहुलतंत्रवाद। क्या कहा है? बहुलतंत्रवाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत यानी विशिष्ट अभिजात वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले विचारक कौन है? तो इसका आंसर है Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham, C Wright Mills. ठीक है, याद रखना है विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham और सी राइट मिल्स।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स, जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स जिन्होंने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादित करने वाले ये विचारक रहे हैं, इन्होंने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार किस ग्रंथ में दिया? तो यह उन्होंने दिया द पॉलिटिकल पार्टीज। याद रखना है आपको, एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स ने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार यह दिया द पॉलिटिकल पार्टीज ग्रंथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, मॉस्को इतावली विद्वान ने विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार किस कृति में प्रस्तुत किया? तो रॉबर्ट मिचेल्स ने तो द पॉलिटिकल पार्टीज में इस ग्रंथ में विचार दिया और मॉस्को ने दिया द रूलिंग क्लास में। और रॉबर्ट मिचेल्स और मॉस्को ये दोनों ही किस सिद्धांत को मानने वाले थे? लोकतंत्र के विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत को मानने वाले थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को अन्य किस नाम से जानते हैं? लोकतंत्र का जो मार्क्सवादी सिद्धांत है उसे हम अन्य किस नाम से जानते हैं? इसका सही आंसर है जनवादी लोकतंत्र के नाम से भी जानते हैं, यानी जनता का लोकतंत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत के प्रमुख विचारक कौन हैं? तो मार्क्सवादी सिद्धांत के विचारक हैं कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला। इन दोनों के नाम तो आपको याद ही रखने हैं कि आर्थिक लोकतंत्र का विचार देने वाले ही थे मार्क्सवादी लोग। मार्क्सवादियों में कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला, ये दो मुख्य विचारक ऐसे थे जिन्होंने लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत दिया। नेक्स्ट है लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को व्यवहारिक रूप किसने दिया? अब इसे प्रैक्टिकल रूप जो है वो किसने दिया? तो लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को व्यवहारिक रूप देने वाले थे लेनिन, स्टालिन, लेनिन, स्टालिन और माओ त्से तुंग। ठीक है, लेनिन, स्टालिन और माओ त्से तुंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब देखिए मैंने आपको इतना अभी बताया कि उदारवादी लोकतंत्र, विशिष्ट वर्गीय लोकतंत्र, बहुलवादी लोकतंत्र, इनकी अलग-अलग विचारकों ने इनकी धारणाएं प्रस्तुत की, लेकिन अब ये क्या है, इनका अर्थ भी तो हमें मालूम होना चाहिए। चलिए यहाँ मैंने एक ही क्वेश्चन में ये इंक्लूड कर दिया है। लोकतंत्र के पांच सिद्धांत हैं। लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत और लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत। तो देखिए लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत जो है वह यह कहता है कि सत्ता का अधिकार जो है वो कई लोगों के हाथ में होना चाहिए, यानी संघात्मक व्यवस्था। सत्ता का जो अधिकार है वो केवल एक वर्ग के हाथ में ना होकर जनता के हाथ में, यानी कई लोगों के हाथ में होना चाहिए, जैसा कि भारत में। ठीक है, संघात्मक व्यवस्था है। तो ये कौन कहता है? लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत कहता है।
और इसके विचार देने वाले कौन थे? विचार देने वाले थे इसके A J Laski, Ernest Barker, Miss Follett, Digby, Robert Dahl, जो हमने देखे। उसके बाद नेक्स्ट है लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत। अब इसको मानने वाले कौन थे? इसके विचारक थे Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham, C Wright Mills, जिसमें हमने देखा कि रॉबर्ट मिचेल्स जो थे उन्होंने द पॉलिटिकल पार्टीज में इस सिद्धांत की व्याख्या की। ठीक है, तो इसका अर्थ यह है कि जो सत्ता है वह कुछ लोगों के हाथ में हो, यानी कुछ लोगों को ही शासन व्यवस्था का अधिकार होता है और व्यापार का अधिकार भी उन्हीं के हाथ में होता है। और वो क्यों होता है? इसका अर्थ यह नहीं है कि वह अमीर वर्ग है, बल्कि वह एक ऐसा शिक्षित वर्ग है, वह इतने अच्छे विचारों वाला है, इसीलिए सत्ता का अधिकार उनके हाथ में होना चाहिए, क्योंकि वो लोग समझते हैं उस चीज को। तो शासन व्यवस्था जो है इसीलिए कुछ लोगों के हाथ में दी जानी चाहिए। ठीक है, तो बहुलवादी सिद्धांत कहता है सत्ता का अधिकार सभी के हाथ में होना चाहिए। लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत कहता है कि कुछ लोगों को शासन का अधिकार होना चाहिए। नेक्स्ट, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत। यह सिद्धांत कहता है कि जो सत्ता है यानी कि राजनीतिक स्वतंत्रता होनी चाहिए, जनता का अधिकार होना चाहिए। अब आप कहेंगे कि बहुलवादी सिद्धांत और उदारवादी सिद्धांत, ये स्थिति तो हमें भारत में देखने को भी मिलती है। बिल्कुल ये सही बात है कि भारत ने लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत ये अपनाया है। नेक्स्ट है लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत। तो मार्क्सवादी सिद्धांत जिसे हम जनवादी सिद्धांत भी कहते हैं, तो इसके जो विचारक थे वो कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला थे, प्रमुख थे। ठीक है, तो यह सिद्धांत कहता है कि आर्थिक समानता होनी चाहिए सभी के बीच, उत्पादन के साधनों पर एक का नहीं, किसी अभिजात वर्ग का नहीं, बल्कि सभी का अधिकार होना चाहिए। ठीक है, और जनता का लोकतंत्र होना चाहिए। तो मार्क्सवाद जो है वो तो सभी के भले के ही बात करते हैं। नेक्स्ट है लोकतंत्र का समाजवादी का सिद्धांत। इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि जो राजनीतिक सिद्धांत है, जो राजनीतिक स्वतंत्रता है, जो कि लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत में देखी और मार्क्सवादी सिद्धांत, इन दोनों के आदर्शों को एक साथ प्राप्त करना, विकास व संवैधानिक साधनों में विश्वास करना, तो यह लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत कहलाता है। अब यदि पूछा जाए कि भारत में कौन सा सिद्धांत जो है वो अपनाया जाता है, तो आपका आंसर होगा लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत और लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत अपनाया जाता है, जिसमें लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत को नहीं अपनाया जाता है। तो ये अर्थ जो है वो आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ऐसे पूछ लिए जाते हैं।
क्वेश्चन 17, प्रत्यक्ष लोकतंत्र या शुद्ध लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? हमने देखा राजनीतिक लोकतंत्र को दो भागों में बांटते हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र या शुद्ध लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? इसका अर्थ होता है कि जनता स्वयं प्रत्यक्ष रूप से राज्य की प्रभुत्व शक्ति का पूर्ण प्रयोग करती है, वही नीति संबंधी फैसले, कानून बनाना, प्रशासनिक अधिकारियों को नियुक्त करती है, जैसे कि प्राचीन यूनान में होता था और वर्तमान में स्विट्जरलैंड में। अब देखिए, इसका अर्थ यह है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र वहां हो सकता है जहां जनता जो है वही निर्णय ले, वही कानून बनाए, लेकिन भारत में ऐसा संभव नहीं है। यह वहां संभव हो सकता है जहां बहुत कम जनसंख्या हो, जो कि पार्लियामेंट में जाके सभी लोग बैठ सकें और अपनी सभी राय दे सकें, ठीक है, सभी जो भी फैसले होते हैं, कानून होते हैं, वो सभी दे सकें। लेकिन भारत में ये संभव नहीं है क्योंकि यहाँ की जनसंख्या अधिक है। तो प्राचीन यूनान में ये ऐसा होता था, प्रत्यक्ष लोकतंत्र थी, राज्य की प्रभुत्व शक्ति जो है वो जनता के ही पूर्ण हाथ में थी। अभी देखिए हमारे हाथों में, यानी भारत में जो जनता है उनके हाथों में अप्रत्यक्ष रूप से ये शक्ति है, क्योंकि हम केवल अपने विधायकों को यहाँ से चुनकर भेजते हैं, हम डायरेक्ट नहीं करते हैं कि हाँ इन्हें प्रधानमंत्री बनाना चाहिए या इन्हें राष्ट्रपति बना दिया जाना चाहिए, क्योंकि हम तो केवल अपने विधायकों को चुनकर भेजते हैं जो हमारी सहमति जो है वो वहां तक पहुंचाएंगे, ठीक है। तो अब आपको ये अर्थ समझ में आ गया होगा कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र का अर्थ है जनता जो है वही सब कुछ है और वही कानून बनाएगी और वही सभी फैसले लेगी, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है? वर्तमान में स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? तो इसका अर्थ है कि जनता अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से प्रभुत्व शक्ति का प्रयोग करती है। तो हम अपने प्रतिनिधियों को भेजते हैं जिसके द्वारा हमारे जो भी फैसले हैं वो वहां तक पहुंचाए जाएं। तो इसीलिए कहा जाता है कि भारत में अप्रत्यक्ष रूप से जनता का शासन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, लोकतंत्र वह शासन व्यवस्था है जिसमें राष्ट्र का अधिकांश भाग शासक होता है, यह किसका कथन है? लोकतंत्र वह शासन व्यवस्था है जिसमें राष्ट्र का अधिकांश भाग शासक होता है, तो यह किसका कथन है? इसका सही आंसर है डाइसी का। क्वेश्चन नंबर 20, लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो, यह कथन किसका है? कि, कि जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो, तो यह कथन है सीले का। देखिए डाइसी क्या कहते हैं? डाइसी का कहना है कि राष्ट्र का अधिकांश भाग जो है वो शासक होता है, लेकिन जो सीले हैं वो कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा शासन है। अब ये लाइन जो है वो तो इतनी इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि हमने ये पढ़ी भी होती है।
तो ये कथन है अब्राहम लिंकन का, ठीक है। लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा शासन है। तो अब आपको एक क्वेश्चन का आंसर ये बताना है कि जो अब्राहम लिंकन है वो किस सिद्धांत की बात करते हैं। जो हमने अभी सिद्धांत पढ़े थे उनमें से किस सिद्धांत की बात जो है वो अब्राहम लिंकन करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? लोकतंत्र की विशेषताएं देखिए, इसमें जनता का शासन होता है, जनता द्वारा सरकार का निर्माण किया जाता है, वो भी अप्रत्यक्ष रूप से, है ना। लोकतंत्र शासन एक साधन है, साध्य नहीं। कैसे कि लोकतंत्र जो है वो क्या है, एक साधन है, रिसोर्स है, साध्य नहीं है। रिसोर्स मतलब जैसे कि बुक है और आपके लिए क्या है, रिसोर्स है, जिससे कि आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हो, आप reet का एग्जाम या फिर कोई भी एग्जाम निकाल सकते हो। इसी तरीके से लोकतंत्र क्या है, शासन का एक साधन है, साध्य नहीं। जनता के प्रति उत्तरदायी शासन है जो लोकतंत्र है। यदि जनता सरकार से प्रसन्न नहीं है तो जनता क्या कर सकती है, सरकार को बदल भी सकती है। लोकतंत्र विकासशील शासन है। तो ये सभी लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर मैं आपका ये जो टॉपिक है, ये फर्स्ट पार्ट जो है इसका यहाँ पर समाप्त करती हूँ। नेक्स्ट सेकंड पार्ट जो है वो आपका कल आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.